ही जोस्तों वेलकम बैक टो दे चेटपड़ टीवी मेरा नाम है रायान आज की वीडियो में एक मॉंस्टर आर्सी कार के अंबोक्सिंग करने वाला हूं बहुत ही खतरनाक वाली मॉंस्टर आर्सी कार है गई इसका नाम है XLF X03 और यह जो आर्सी कार है पूरी तरीके से ब्रश्लेस मोटर के साथ आ दिये तो चलो जो करते हैं इसके अंबोक्सिंग और टेस्टिंग इस कार को मैंने खरीदा है बैंगू डॉट इन से यहां पर देख रहे हो इसके बहुत सारे फीचर्स दिये गए हैं इसके अंबोक्स ने जाते हैं और इसके अंदर नियूमेटिक टायर दिये गए हैं मेटल शॉक एब्जॉर्बर्स भी मिल जाते हैं इसकार के अंदर तो भई इसकार का लुक देख रहो बड़ा ही खतरनाक सा लुक है इसी तरह की एक car जो है मैंने बहुत दिन पहले अन्बॉक्स की थी वो भी car मैं आपको बताऊंग गई थोड़ी देर में तो वीडियो लाश्ट तक जरूर से देखना फिलहाल इसको अपन कर लेते हैं यहां से तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं हम लोगों को जैसे कि यहां पर हो गई इसकी बैटरी है इसकी यूजर गाइड यह रही इसकी बहुत ही बड़ी वाली बैटरी और यह जो बैटरी है 1600 mAh की है और इसके बहुत सारे extra parts भी मिल जाते हैं मैं अगर माल लो हमारी car जोई कहीं पर crash हो गई अगर तूट भी गई तो यह जो सारे parts है हम लोग use कर सकते हैं और यह रहा इसका remote remote भी मैं आपको दिखा देता हूँ बड़ा ही कमाल का remote है इसका यह रहा दोस्तों इसका remote यह है इसकी steering यहां से जो है सामने के wheels हम लोग align कर सकते हैं यहां से जो है इसको on off कर सकते हैं तो फटा फट से भी निकालते हैं अपनी car बहुत ही ज़्यादा बड़ी RC car है गई यह आ गई दोस्तों अपनी car जैसे कि इसी तरह की दिखने वाली एक और कार है मेरे पास मैंने आपको बताया था यह देख रहे हो यह है इशीन की E8007 RC car इसका size आप देख रहे हो गई यह है बाप यह है इसका बेटा इसकी वीडियो आप ब्ल Mayo देखना चाहते हो तो LINक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हो आए अगर आप सामने हैं से देखो गे लिए से उस्तौ समने से देखने में यह जो सैम तू सेनी नजर आ एती है पर में यह जो आर्शीसा रही इसका प्राइज़ में जो है बहुत ही जादा बड़े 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 तो चलो भी इसकी बिल्ट क्वालिटी के बारे में बात करते हैं। तो इधर लिखा है support बोलकर तो नीचे की तरफ मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर बहुत ही hard plastic दिया हुआ है यहाँ पर सामने पूरी तरीके से metal दिया हुआ है तो इसको open करके भी मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर क्या क्या चीजें लगाई गई है और इसकी जो top speed है वो है 60 km per hour तो उपर का attachment निकाल लेते हैं यहाँ पर है इसकी brushless motor brushless motor की सबसे खास बाते आपको मैं बताओं तो brushless motor जो है बहुत ही power कम consume करती है और इसकी जो speed है बहुत ही जादा होती है यानि कि बहुत ही जादा powerful motor होती है तो इसके shock absorbers आप देख रहे होगे बहुत ही कमाल के है और पूरी तरीके से oil filled shock absorbers इसके अंदर लगाए गए है और इसका यह जो shaft है पूरी तरीके से metal का बना हुआ है यहाँ पर इसका ESC 2.4 kg का ESC इसके अंदर दिया हुआ है और यह जो अर्जिकर है fully proportional है यहाँ पर इसका servo motor भी लगाया गया है तो speed टेस्ट करते हैं गाईस इसकी ओ भाई भाई साब बड़ी खतरनात सी speed है अभी मेरे हाथ से छूड़ जाती है इतनी भैंकर speed है इसकी ओहो देख रहे हो गईस वाउ और इसके जो वील्स है नुमेटिक वील्स दिये गए है जैसे कि आप देख रहे हो बहुत ही जादा फलफी से वील है तो इसका steering भी चेक कर लेते ओ भाई गजब यार पूरी तरीके से fully proportional steering है इसके अंदर देख रहे हो किस तरह से control हो रहा है तो चलो दूस्तों भी चलते हैं बाहर इसको test करने के लिए दूस्तों मैं आ चुका हूँ बाहर इस कमाल की RC कार को test करने के लिए तो पहले इसका steering चेक कर लेते हैं अपन स्टीर पर टेस्ट करते हैं इसको oh my god, car जो है हमारी crash हो गई यहां पर एक और बार टेस्ट करते हैं तो इसको फुल speed में चलाना बहुत ही जादा मुश्कीले गई क्यूंकि इसकी speed जो है बहुत ही जाना है तो यह जो कार है बार बार crash हो रही है तो यहां पर ऑफ-road में एकोशिश करूंगा इसको फुल speed में चलाने के लिए oh my god, तो यहां पर बहुत ही जादा grass पत्थर अगेरा है तो इसका suspension जो है test कर लेते हैं यहां पर तो overall इसका suspension है काफी जादा बढ़िया है आप इसको कोई भी terrain में चला सकते होगा इस कीचड में मिट्टी में रेती में कहीं पर भ धinky झादा पर मिट्स बेजिए खाड़ फुटि अट रिमटी जा के विए एम रहाने वहां डोल्य आप दया है यहां पर अपनी बिग फुट के साथ इसको कंप़र यहां बताने वाला हूं तो यहां पर जा आपनी बिग फुटके सास्थिसकों को एं यहां यहां ऑस्टें तो पावर के मार में यहां पर देखरो बिग फुट कोई खेंच के लेके जा रही है इतनी ज्यादा पॉवफुल है हमारी आजी कार तो आमने सामनी की टककर करा के देखते हैं शाण तुर ओ माई गषडेंग वाव। को यहां इस चार के ओपर यांडा बैस चार के लिगा है यहां इस कार के ऊपर गया है यहां इसामने अजरा क्रीश की तरह करण की उदए हे शाल कार दुट आफ रोड में ये कार काफी बढ़िया तरीकी से चलती है कि अस्पेंशन देख रहे होगा इस कितने कमाल के सस्पेंशन दिये गए इसके अंदर और ये कार की सबसे खास बात मैं आपको बता हूँ तो देख रहे हो 360 डिग्री ये जो कार है सिर्फ दो विल्स पर घूम सकती है देख रहे हो गैस और कमाल की चीज क्यूंकि इसमें जो है इतनी ज़्यादा पावर है इस वज़ा से दो विल्स पर भी ये जो कार है 360 डिग्री घूम सकती है तो भई इसको कंट्रोल करना सीखना पड़ेगा मुझे बहुत ही ज़ादा मुश्किल है इसको कंट्रोल करपाना तो भई इस RC कार की सबसे खास चीजे मैं आपको बता हूं तो इसका suspension काफी ज्यादा मस्त है इसके wheels काफी ज्यादा मस्त है आने वाले दिनों में मैं कोशिश करूँगा इसके wheels चेंज करके इस कार को जो है टॉप स्पीड में चलाना बहुत ही जादा मुश्किल है क्योंकि इसकी जो मोटर है बहुत ही जादा पॉवफिल है और ये जो मोटर है पूरी तरीके से ब्रशलेस मोटर दी गई है डिफ्ट वगेरा काफी जादा मस तरीके से मार सकते हैं दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट करके बताना आपको ये जो RC कार है कैसी लगी दोस्तों अभी मैं दे देता हूँ शाउट आउट देखते हैं आज किसको किसको मिलने वाला है शाउट आउट तो यहापे सबसे पहला नाम आ जाता है प्रतमेश, साहिल अंसारी, युवराज, जनमेजय, अर्चित, उमर, गनेश, दर्ष, कृष्णा पतेल, सैश, पाठक थैंक्यू दोस्तों इतने अच्छे कमेंट करने के लिए अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे लाइक नीचे करती है, कमेंट करने के बद आपका नाम भी ज़रू से टाइप कर देना दोस्तों तक कि मैं आपको ही शाउट आउट दे सकूँ नेक्स्ट वाली वीडियो में भी मैं दस्टकों का नाम से लट करूँगा जो भी आप एच्छे से कमेंट करेंगे और इस वीडियो पर लाइक करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो यहीं पर होती है एंड मिलता हूँ आप से मैं नेक्स्ट वाली वीडियो में और इसी त